नमस्कार, मैं अजय कुमार। रूस की यूक्रेन के खिलाफ युद्ध की कोशिशों में मदद करने के चलते अमेरिका ने दुनिया भर की 400 इकाइयों पर प्रतिबंध लगाया है, जिसमें भारत की 19 प्राइवेट कंपनियां और दो लोगों पर प्रतिबंध भी शामिल है। यानी युद्ध में रूस की मदद करने के लिए भारत की कंपनियों पर भी अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया है। तो सवाल यह बनता है कि इजरायल की Gaza में की जा रही नरसंहार में भरपूर सहयोग देने के लिए अमेरिका पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगता? अमेरिका पर sanction क्यों नहीं लगता? अमेरिका को ban क्यों नहीं किया जाता? भारत सहित दुनिया के सारे देश अमेरिका पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगा रहे? इजरायल पर प्रतिबंध क्यों नहीं लग रहा? अमेरिका सहित दुनिया के सारे देश दुनिया के सारे वैश्विक मंचों से विश्व शांति का प्रचार करते हैं। यह बात कहते हैं कि विश्व में शांति तभी स्थापित हो सकती है जब दुनिया के सभी मुल्क युद्ध जैसी संभावनाओं से दूर रहें। दुनिया के सभी राष्ट्र, सभी नेता आगे बढ़ करके न्यायसम्मत विश्व बनाने की कोशिश करें। तो प्रश्न यही बनता है कि रूस की मदद करने के लिए भारत की कंपनियों पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है, तो भारत इजराइल और अमेरिका पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगा रहा है? दुनिया के सभी देश मिलकर के इजराइल और अमेरिका के अन्याय को क्यों नहीं रोक रहे हैं? अमेरिका ने जो प्रतिबंध भारत की कंपनियों पर लगाया है उसे चुपचाप सहन कर क्या Narendra modi की सरकार महान भारत की संप्रभुता को कम तो नहीं कर रही है? अगर वाकई Narendra modi का दुनिया भर में डंका बज रहा है, डंकापति अमेरिका के खिलाफ क्यों नहीं खड़े हो रहे हैं? और वह सारे समर्थक जो दक्षिण पंथ के समर्थक हैं, जो दक्षिणपंथी नारों में जीते हैं, उनको तो कम से कम यह प्रश्न पूछना ही चाहिए कि जब भारत के खिलाफ प्रतिबंध लगाया जा रहा है, भारत की कंपनियों पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है, तो इजराइल में जो नरसंहार चल रहा है उसके खिलाफ इजराइल और अमेरिका पर प्रतिबंध क्यों नहीं लग रहा? मोटे तौर पर sanction यानी प्रतिबंध का मतलब समझा जाए तो इसका मतलब यह बनता है कि जो देश किसी दूसरे देश या किसी इकाई पर sanction लगाते हैं, वह इस इरादे के साथ sanction लगाते हैं कि जिस पर sanction लगाया जा रहा है उसकी आर्थिक कमर को तोड़ दिया जाए। जैसे अमेरिका ने भारत की जिन 19 कंपनियों पर sanction लगाया है, उनमें से कुछ का रूस के साथ केवल एक साल का कारोबार दो लाख डॉलर से ज्यादा है, तीन लाख डॉलर से ज्यादा है, चार लाख डॉलर से ज्यादा है। यह कंपनियां ऐसा इक्विपमेंट बनाती हैं जिनका इस्तेमाल नागरिकों की मदद के लिए और हथियार बनाने के लिए दोनों के लिए किया जा सकता है।
तो अगर अमेरिका ने इन कंपनियों पर प्रतिबंध लगाया है या अमेरिका जब किसी देश पर प्रतिबंध लगाता है तो इसका मतलब यह बनता है कि वह देश अमेरिका और अमेरिका के सहयोगी देशों के साथ ना तो एक्सपोर्ट कर पाएंगे, ना ही इंपोर्ट कर पाएंगे, ना ही अपने देश के लिए कच्चा माल अमेरिका और जो sanction को सहयोग देते हैं या अमेरिका के जो स्वाभाविक तौर पर सहयोगी हैं उन सहयोगियों के साथ किसी भी तरह का वह कच्चा माल उन देशों से नहीं मंगवा पाएंगे, ना ही दुनिया की उस बैंकिंग सिस्टम का इस्तेमाल कर पाएंगे जो डॉलर पर चलती है। क्योंकि पूरी दुनिया का कारोबार का सबसे बड़ा जरिया डॉलर ही है, तो जब अमेरिका किसी देश पर या किसी इकाई पर प्रतिबंध लगाता है तो उस देश और इकाई का डॉलर के साथ व्यापार करना बंद हो जाता है। दुनिया की जितनी भी बैंकिंग व्यवस्था डॉलर पर जारी है, डॉलर के सहारे चल रही है, उस बैंकिंग व्यवस्था से उस देश को और उस इकाई को, उस कंपनी को हटा दिया जाता है जिस पर sanction लगाया गया है। जिस पर sanction लगाया गया है उसकी सेविंग या संपत्ति अगर डॉलर में मापी जा रही है, डॉलर में बिकेगी या खरीदी जाएगी, तो उन सबको फ्रीज कर दिया जाता है। यानी अगर अमेरिका किसी देश और इकाई पर, किसी कंपनी पर प्रतिबंध लगा रहा है तो इसका मतलब यही बनता है कि देश की, उस इकाई की आर्थिक कमर को पूरी तरह से तोड़ दिया जाए। ईरान ने बहुत लंबे समय से अमेरिका का प्रतिबंध सहा है और इसकी वजह से उसकी अर्थव्यवस्था पर भी बहुत बुरा असर पड़ा है और रूस के साथ भी यह चलता आ रहा है। यह तो प्रतिबंध sanction के अर्थ की बात हो गई, मगर प्रश्न यही है कि जब रूस पर और भारत की कंपनियों पर युद्ध करने के लिए, युद्ध में मदद के चलते अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया है, तो अमेरिका पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगाया जाता, इजराइल पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगाया जाता? जबकि प्रतिबंध लगाने के लिए जो सारे सबूत हैं वह आंखों के सामने, सबके सामने तैर रहे हैं। पिछले साल 7 अक्टूबर से लेकर के अब तक इजराइल का Gaza की पट्टी में लगातार हवाई हमले के साथ साथ जमीनी हमला जारी है। फिलिस्तीन के लोकल हेल्थ अथॉरिटी के मुताबिक अब तक करीब 43,000 से ज्यादा फिलिस्तीनी Gaza में इजरायली हमले में मारे जा चुके हैं। पूरा Gaza तबाह हो गया है, 1 लाख से ज्यादा लोग घायल हैं, जिसमें ज्यादातर बच्चे और महिलाएं शामिल हैं। Gaza में रहने वाली 23 लाख की आबादी पूरी तरीके से विस्थापित हो गई है, मतलब उसके घर तहस नहस हो गए हैं, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल सब कुछ बमबारी में बर्बाद कर दिए गए हैं, सारी बिल्डिंगें तोड़ दी गई हैं, सब अपने घरों को छोड़कर कहीं दूसरी जगह पर तंबू गाड़कर रहने के लिए मजबूर हुए हैं। और मजबूरी की स्थितियां भी ऐसी बना दी गई हैं कि ज्यादातरों की मौत भूखमरी से हो जाए, पानी की कमी से हो जाए, बीमारी से हो जाए। और यहां यह भी तथ्य गौर करने लायक है कि इजराइल और फिलिस्तीन के संघर्ष पर किसी व्यक्ति ने नहीं, किसी देश ने नहीं, किसी देश के नेता ने नहीं या कुछ देशों के समूह ने नहीं, बल्कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने यह फैसला सुनाया कि साल उन्नीस सौ सड़सठ के बाद फिलिस्तीन पर Israel का कब्जा गैरकानूनी है। Israel अवैध बस्तियां बसा रहा है, Gaza में ऐसा अपराध कर रहा है जिसकी कुछ कार्रवाइयां नरसंहार के बराबर हैं। Israel को अपनी सैन्य कार्रवाइयों पर तुरंत रोक लगानी चाहिए। मतलब जब न्याय हुआ तो Israel को इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने दोषी पाया, मगर उसके बाद भी Israel की कार्रवाइयां नहीं रुक रही है। Israel जैसा छोटा देश जिसकी कुल आबादी मुश्किल से एक करोड़ भी नहीं है, पंचानवे लाख के आसपास बनती है, यह देश पिछले एक साल से लगातार Gaza पर हमला कर रहा है। उसके बाद अब लेबनान पर हमला करना शुरू कर दिया है, ईरान से भी वह भिड़ रहा है। तो सवाल यह बनता है कि यह सब कैसे हो पा रहा है? तो इसका जवाब यह है कि यह सब अमेरिका की मदद के बिना मुमकिन नहीं है। मतलब अगर Gaza में Israel के प्रधानमंत्री Netanyahu लगातार हमला कर रहे हैं तो यह इसीलिए संभव हो पाया है क्योंकि अमेरिका से हथियारों की सप्लाई लगातार हो रही है। अमेरिका Israel के साथ मिलकर के Gaza में नरसंहार कर रहा है। इतिहास से लेकर अब तक अध्ययन किया जाए तो Israel अमेरिका का असाधारण सहयोगी रहा है। अमेरिका के ब्राउन यूनिवर्सिटी के हालिया अध्ययन के मुताबिक पिछले साल के सात अक्टूबर से लेकर के इस साल के तीस सितंबर तक अमेरिका ने Israel के Gaza पर किए गए हमले का तिहत्तर प्रतिशत खर्चा खुद सहन किया है। अमेरिका ने इस दौरान बाईस दशमलव सात छह बिलियन डॉलर की मिलिट्री मदद Israel को दी है। अब एक बिलियन में करीब सौ करोड़ पैसा होता है और एक डॉलर में करीब अस्सी रुपया, तो हिसाब लगा लीजिए कि कितना बड़ा पैसा होगा। और अमेरिका ने Gaza पर Israel के हमले में जो नरसंहार कर रहा है Israel, उसमें कितना ज़्यादा पैसा खर्च किया है। अमेरिका Israel को बिना किसी शर्त के फाइनेंशियल, मिलिट्री और पॉलिटिकल सहयोग करते आया है। साल उन्नीस सौ सड़सठ से यह मदद जारी है। मतलब तब से जारी है जब से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले के मुताबिक Israel का Gaza पर कब्जा अवैध है, गैरकानूनी है, इलीगल है। एक लिहाज से कहा जाए तो बात यह बनती है कि साल उन्नीस सौ सड़सठ से Israel और अमेरिका फिलिस्तीन को लेकर के गैरकानूनी काम करते आ रहे हैं। जानकार कहते हैं कि Israel एक अघोषित परमाणु शक्ति है, अनडिक्लेयर्ड न्यूक्लियर पावर है, मगर अमेरिका की छत्र छाया में होने के चलते कभी भी Israel को परमाणु शक्ति के प्रश्न पर दुनिया भर की जांच और प्रतिरोध का सामना नहीं करना पड़ा है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से लेकर के अब तक Israel की मदद करने वाले देश की लिस्ट में सबसे पहला नाम अमेरिका का है। द्वितीय विश्व युद्ध से लेकर के अब तक अमेरिका ने Israel को करीब एक सौ अट्ठावन बिलियन डॉलर की मदद की है। फिर से याद कीजिए कि एक बिलियन में 100 करोड़ रुपया होता है और एक डॉलर में आज के हिसाब से करीब चौरासी रुपया अस्सी रुपया है। तो हिसाब लगा लीजिए, हर साल अमेरिका Israel को 3.8 बिलियन डॉलर का मिलिट्री सहयोग देता है। Israel की कुल रक्षा बजट का 16% अमेरिका से आता है। अमेरिका Israel का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है और दोनों के बीच में साल भर में बहुत बड़े स्तर पर व्यापार होता है। अमेरिका और Israel के बीच में डिफेंस पार्टनरशिप को लेकर के गहरा रिश्ता है। Israel और अमेरिका दोनों मिलकर के ज्वाइंट रिसर्च प्रोग्राम को अंजाम देते हैं। Israel और अमेरिका दोनों मिलकर के वेपन प्रोडक्शन का काम करते हैं और यह सब सालों साल से होते आ रहा है। जब भी Israel पर मिसाइल से हमला होता है तो आप अखबारों में सुनते हैं कि एक आयरन डोम नाम की सिस्टम है जो Israel पर जब मिसाइल से हमला किया जाता है तो उन मिसाइलों को रोक देती है। वह आयरन डोम अमेरिका के सहयोग से बना है। अगर अमेरिका मैन्युफैक्चरिंग पार्ट सप्लाई ना करवाता, फाइनेंशियल हेल्प ना देता, तो इस तरह का सिस्टम ना डेवलप हो पाता। Israel पूरी दुनिया भर में एडवांस डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग बेस के तौर पर जाना जाता है। उसकी छवि है कि डिफेंस के मामले में Israel सबसे आगे है। तो यह सब इसीलिए बनाई गई है, यह सब इसीलिए हो पाया है क्योंकि अमेरिका लगातार Israel की मदद करता है। नहीं तो छियानवे लाख की आबादी वाला एक छोटा सा देश जो तब से युद्ध लड़ रहा है जब से उसकी स्थापना हुई, वह इतना बड़ा डिफेंस के मामले में इतना बड़ा नाम कैसे कमा सकता है? अमेरिका की मदद की वजह से Israel पूरी दुनिया का दसवां सबसे बड़ा हथियार एक्सपोर्ट करने वाला देश है। साल 1972 से लेकर के अब तक अमेरिका ने United nations की सिक्योरिटी काउंसिल में Israel की गलत हरकतों को रोकने के लिए पेश किए गए प्रस्ताव पर 50 से ज्यादा बार अपने वीटो पावर का इस्तेमाल किया है। मतलब पूरी दुनिया के देश मिलकर के यह प्रस्ताव पारित करते हैं कि Israel गलत कर रहा है, और यह बहुत लंबे समय से होते आ रहा है, 1972 से होते आ रहा है, और उसमें 50 से ज़्यादा बार अमेरिका ने Israel की गलत हरकतों का सहयोग दिया है। अपने वीटो पावर से यह कहना चाहा है कि वह Israel के साथ खड़ा है, Israel गलत नहीं कर रहा है, उसके पीछे अमेरिका है। इतने सारे प्रमाण यही पूछ रहे हैं कि आखिरकार अमेरिका पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगाया जा रहा है, Israel पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगाया जा रहा है। Israel और अमेरिका को लेकर के भारत की शासन सत्ता संभालने के लिए मौजूद मोदी सरकार की हरकत इस तरह की है कि जैसे उसने Israel और अमेरिका के सामने अपनी संप्रभुता ही गिरवी रख दी है। अभी हाल ही में Israel के खिलाफ United nations जनरल असेंबली में यह प्रस्ताव पेश किया गया कि अगले 12 महीने के भीतर Israel फिलिस्तीन के इलाके से अपने गैरकानूनी कब्जे को खत्म कर दे। इस प्रस्ताव पर वोटिंग हुई। मौजूदा वक्त में United नेशंस जनरल असेंबली में कुल एक तिरानवे देश सदस्य हैं। Israel के खिलाफ आए प्रस्ताव पर 124 देशों ने समर्थन दिया और 14 सदस्य देशों ने इसका विरोध किया और 43 देश अनुपस्थित रहे। जिन 43 देशों ने मतदान में हिस्सा नहीं लिया, उसमें दुख की बात यह है कि उसमें भारत भी शामिल। मतलब भारत ने Israel का साथ दिया, अमेरिका का साथ दिया। इसलिए सवाल यह बनता है कि रूस पर यूक्रेन में गैरकानूनी तौर पर हमला का आरोप लगा करके अमेरिका ने रूस पर प्रतिबंध लगाया है। रूस की मदद करने वाले देश और कंपनियों पर प्रतिबंध लगाने का सिलसिला है, बहुत लंबे समय से चलता आ रहा है। हाल ही फिलहाल भारत की 19 कंपनियों पर भी प्रतिबंध लगाया गया, दो लोगों पर प्रतिबंध लगा दिया गया। तो भारत अमेरिका पर Israel की मदद करने के लिए कब ठोस कदम उठाएगा? अगर भारत ने अमेरिका के खिलाफ ठोस कदम नहीं उठाया तो मतलब तो यही निकलेगा कि भले ही मीडिया वाले डंका पति की कितनी भी डंका क्यों ना बजाएं, मगर भारत अमेरिका के सामने साफ तौर पर झुकता हुआ दिख रहा है। शुक्रिया।